हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं और इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि किस तरह से आप उस समय को पूरी तरह से यूटिलाइज कर सकते हैं जिस समय को आप कहते हैं सोना यानी कि स्लीप। और उस समय में भी आप अपने माइंड के द्वारा जिन चीज़ों को चाहते हैं अपनी लाइफ में लाना, उसको आप ला सकते हैं। बस इतना सा करना है कि सोने से पहले आपको इस सेल्फ हिप्नोसिस की प्रैक्टिस को सीखना है और उसको फिर करना है। सीखने के लिए बहुत ही आसान तरीका मैं आपके लिए शेयर करूंगा ताकि आप सब लोग उसे एंजॉय करना शुरू करें। हो सकता है कि आपके जीवन में अब कोई चैलेंज चल रहा हो और उस चैलेंज को पूरा करने के लिए हो सकता है कि आपको कोई विशेष प्रकार की इंटरनल ऊर्जा की जरूरत है। हो सकता है कि आपके पास कोई बीमारी हो और आप चाहते हैं कि आपको हीलिंग मिलनी शुरू हो जाए। याद रखिएगा, ये तो आपके माइंड से बॉडी के ऊपर एक मैसेज जाने की देर है, मात्र है। वो अगर चली गई तो कितना आनंद आएगा। हो सकता है इस समय आप अपने पैसे के लिए थोड़े से चिंतित हों और आप ये भी जानते हैं कि पैसा तो आपके माइंड के अंदर पड़ा हुआ है, एक न्यूरॉन उसका सही तरीके से पेंच कस गया तो याद रखिएगा धन आपके पास आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आप ऐसे लोगों को, ऐसे अवसरों को, ऐसे देशों को अट्रैक्ट करना शुरू कर देंगे, ऐसे डिसीजन लेना शुरू कर देंगे, मानो यूनिवर्स आपके साथ पॉजिटिव चीजें खेल रहा हो। हो सकता है कि आप नेगेटिविटी में परेशान हो, हो सकता है कि आपको रात भर नेगेटिव थॉट चल रहे हो, यह भी हो सकता है कि आपको नींद ही ना आ रही हो और आप चाहते हैं कि आपको कोई ऐसी तरकीब मिले, तो मैं आपकी सभी समस्याओं का निवारण कर रहा हूं। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। शुरू करने से पहले मैं आपके साथ यह भी मैसेज देना चाहता हूं कि आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में quantum healing retreat, miracle retreat, NLP और, और कई आपको यहां पर मिल जाएंगे जिनको आप कह सकते हैं कि लिंक, उन लिंक को यूज करिएगा और मेरी एक से बढ़कर एक से बढ़कर एक से बढ़कर फ्री टेक्निक को एंजॉय करिएगा। आज मैं बात करूंगा सोने से पहले आप किस तरह से अपने आप को सेल्फ हिप्नोटाइज कर लें, यानी कि आप एक अवस्था में चले जाएं और उस अवस्था में जाने का फायदा उठाते हुए आप अपने आप को अगर हील करना चाहते हैं, अगर आप अपने लिए पैसे के लिए अपने माइंड के सेट, माइंड सेट को तैयार करना चाहते हैं, आप अपनी पॉजिटिविटी को बरकरार रखना चाहते हैं और अगर आप किसी चीज को अट्रैक्ट भी करना चाहते हैं, जो आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बात है, इन सब चीजों को पूरा कर सकते हैं। और मैं तो ये कह रहा हूं भाई, सात आठ मिनट दस मिनट आपको सोना ही तो है। जब आप सोने जा रहे हो, आपने बेड पर सोने के लिए अपना पूरी तरह से लाइट वाइट बंद कर दी है, उस समय अगर आप दस मिनट पंद्रह मिनट के लिए मेरी इस कला के साथ जुड़ जाएं, आपको मैं एक बात बता रहा हूं, जो सोचेंगे वह होगा। आपके बाल गिर रहे हैं ना, ठीक होने शुरू हो जाएंगे।
आपके गाल ढीले हो रहे हैं ना, ये चैन यानी कि स्किन ये भी टाइट होनी शुरू हो जाएगी। आपके अंदर वीकनेस आ रही है ना, ये ठीक हो जाएगी। याद रखिएगा, ये सारा कुछ आपके माइंड का कमाल है, ये सब कुछ आपके माइंड का कमाल है। माइंड में एक गलत थॉट आ जाता है तो आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है, आपकी नसें श्रिंक होकर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा देती है, आपकी शुगर आपके लीवर में से आपके ब्लड में चली जाती है और अचानक लोग कहते हैं आपको शुगर हो गई है। अचानक एक थॉट नेगेटिव आया नहीं कि आपके हाथ पैरों में से पसीने आने शुरू हो जाते हैं। माइंड का गेम है, माइंड का। अगर आप इतनी सी बात समझ लें तो फिर सबसे बढ़िया बात है कि पहले तो यहाँ दो वर्ड है, सेल्फ मतलब स्वयं और हिप्नोटाइज को गलत मत समझिएगा। इस वर्ड के बारे में बहुत सारे लोग निगेटिव समझते हैं। हिप्नोटाइज का मीनिंग सिंपल इतना है कि आप अपने एक खूबसूरत ट्रांस में जाएं। जब ट्रांस आता है ना, जैसा आप अपने दोस्तों के साथ बैठते हैं तो भूल जाते हैं ना दुनियादारी को, जब आप गप्पे मारते हैं, गुस्सा आता है तो भी आप याद रखिएगा ट्रांस में चले जाते हैं। जब आप गाड़ी चलाते हैं और पता ही नहीं चलता कब आपके बहुत सारे शहर चले गए और आप तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, बिल्कुल सेफ, ये भी ट्रांस है। जब आप रोमांटिक स्टेट में होते हैं ये भी एक ट्रांस है। याद रखिएगा हर टाइम आप ट्रांस में ही तो हैं और बस इस ट्रांस में गड़बड़ ये हो रही है, ट्रांस का मतलब है एक अवस्था, इस ट्रांस में गड़बड़ ये हो रही है कि आप ट्रांस में जा रहे थे और सडनली आपने एक बोर्ड पढ़ लिया, मेक इट लार्ज, बस हो गया इस ट्रांस में। इसके साथ एंकरिंग ट्रिगर के अब जब भी आप इस ट्रांस में जाएंगे वही शब्द याद आएगा और उस शब्द को जैसी कहीं देखेंगे वही मन करने लगेगा। समझ रहे हैं ना? इसी ट्रांस में आपको किसी ने गलत बोल दिया वही ट्रिगर हो गया। इसी ट्रांस में आपने जो खाना खा लिया और वो जंक फूड था वही ट्रिगर हो गया। तो इसका मतलब यह है कि हम तो ट्रांस के ही तो प्रोडक्ट हैं। बिल्कुल। अब कमाल की बात है कि जब हमारा माइंड, हमारे माइंड में पड़े हुए 80 बिलियन न्यूरॉन ट्रांस में ही रहना जानते हैं तो इस ट्रांस का ही प्रयोग कर लेते हैं ना। तो ये हिप्नोसिस है बेसिकली, यह कॉन्शियस रूप से ट्रांस लाने की क्रिया एक एक्टिविटी है, यानी कि आप एक खूबसूरत अवस्था में चले जाएं और अवस्था ही जीवन का सबसे बढ़िया रूल है अपनी सफलता का, ये तो आप जानते हैं। स्टेट इज द की. चलिए शुरू करता हूं, फिर याद दिलाता हूं आपको। आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारी खूबसूरत वर्कशॉप मैंने गिफ्ट की हुई है, एक के बाद एक हर महीने मेरी बदलती रहती हैं ताकि मैं आपको नई नई चीज देता रहूं। उन्हें आप रजिस्टर करते रहिएगा, सब फ्री हैं आपके लिए। पहली चीज, जब भी आप हिप्नोसिस में जाना चाहें तो पहले तो सबसे पहली बात है सेट योर गोल। आप अपने गोल को सेट कर लें। मान लेते हैं आप एक रिटायर्ड पर्सनल हैं और अब आप सोने जा रहे हैं, तो आपका आपका गोल क्या है? भाई मेरी हेल्दी लाइफ रहे, मैं कल शांत रहूं, मेरे अंदर कामनेस रहे, मेरी उम्र लंबी हो। लेकिन अगर आप एक युवा हैं तो आपके गोल क्या है? आपका गोल यह है कि मेरे अंदर एनर्जी रहे, मैं अच्छी चीजों को अट्रैक्ट करूं, मेरे पास खूब सारा धन आ रहा हो और मेरे पास बढ़िया रिश्ते भी आ रहे हों, मैं जवान रहूं।
ठीक है ना। कहने का मतलब है, और अगर आपके साथ कोई फिजिकल यानी कि कोई बीमारी भी है तो आप उसकी जगह एक सेंटेंस और जोड़ दें कि मेरे अंदर खूबसूरत हीलिंग केमिकल्स निकल रहे हैं, जिन्हें आप हार्मोन्स, न्यूरोपेप्टाइड या न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं, वो भी निकल रहे हैं, वो रिलीज कर रहे हैं आप। तो जो भी आप बोलेंगे, याद रखिएगा आपका माइंड ही नहीं सुनता, आपकी बॉडी भी सुनती है, ठीक है ना। तो अब पहली बात है, आपने गोल सेट कर लिया कि मैं ये चार चीजें या पांच चीजें या तीन चीजें मैं इनके बारे में आज अपने आप को हिप्नोटाइज करते हुए करूंगा। दूसरा काम है कि अब आराम से आप लेट जाएं। जब जब आप सोने जा रहे हो नेचुरली लेट जाएं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कंधे सीधे करके बैठे, नहीं, लेट जाएं। जो आपने पिलो हल्का सा लगा रखा, लगाए रखें, लेकिन सीधे लेट जाएं शुरू में। जब आप लेट जाएं तो उसके बाद यहीं पर आप डीप ब्रीदिंग करना शुरू कर दें और डीप ब्रीदिंग थोड़ा तेज करना शुरू कर दें। इससे क्या होगा कि एक बार आपकी बॉडी एडजस्ट रीएडजस्ट हो जाएगी। डीप ब्रीदिंग करते करते धीरे धीरे अब आपको क्या करना है, ये ब्रीदिंग धीरे धीरे अपनी ब्रीदिंग पर ध्यान रखिएगा। यहीं इस डीप ब्रीदिंग को ऑब्जर्व भी करना है। ये मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अब आप ट्रांस का मतलब होता है कि आप अनेकों विचारों से बाहर निकलकर एक विचार के साथ जुड़ जाएं। जितने कम आपके विचार होंगे उतना ही आप गहरी ट्रांस में जाएंगे, जितने कम विचार होंगे। और हम ट्रांस में हम बहुत सारे विचारों के साथ खेलेंगे तो नहीं होगा बात, ठीक है ना। तो डीप ब्रीदिंग के साथ जब आप ऑब्जर्व कर रहे हैं कि मैं सांस कैसे ले रहा हूं, पांच छह सात आठ सांस लेते हुए अब धीरे धीरे आप प्रोग्रेसिव रिलैक्सेशन करना शुरू करें। प्रोग्रेसिव रिलैक्सेशन करना शुरू करें। प्रोग्रेसिव रिलैक्सेशन का मतलब है कि अब आप अपने ध्यान को, एक तो आप डीप ब्रीथ पर, आई मीन ब्रीदिंग पर ले जा रहे थे, तो धीरे धीरे ब्रीदिंग तो नॉर्मल करना शुरू कर दें। अब आप अपनी अटेंशन को पैरों के पंजों से ले जाकर टोस से लेकर धीरे धीरे सर की चोटी तक, हेड के आई मीन अपने सर के टॉप तक धीरे धीरे एक एक अंग को इमेजिन करें कि वो शांत हो रहा है। और अगर आप थोड़ा सा और भी इमेजिन करना शुरू करें तो एक कलर भी ले लें। इमेजिन करें कि पहली बार आप प्रोग्रेसिव आई मीन रिलैक्सेशन कर रहे हैं कि आपके अंगूठे, पैरों के पंजों के उंगलियां, तलवे धीरे धीरे शांत हो रहे हैं, वार्म फीलिंग चल रही है, उनके अंदर खूबसूरत एक वार्म फीलिंग के साथ वेलनेस का कलर भी धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। वहाँ से अपनी धीरे धीरे आप अपनी आई मीन अटेंशन को अब एंकल तक ले आएँ, फिर पिंडलियों और घुटने तक, धीरे धीरे आप धीरे पूरे के पूरे शरीर में इमेजिन करें कि आपने इस तरह से अपने एक एक अंग को देखकर इमेजिन कर लिया कि वो पूरी तरह से शांत और रिलैक्स हो रहे हैं। जब आप ऐसा कर रहे होंगे उस समय आप एक ट्रांस के पहले स्टेप को पूरा कर चुके हैं। यहां से अगला चौथी चीज है कि अब आप छोटा सा विजुअलाइज विजुअलाइजेशन करना शुरू करें।
और विजुअलाइजेशन करने के लिए आप सिर्फ दो काम कर सकते हैं, या तो आप अपने आप को किसी बीच पर देखें और बीच को जैसे ही देखना शुरू करें तो वहाँ की डिटेल देखें। बीच पर तो आप गए होंगे, वहाँ की सफ़ेद रेत है, थोड़ी दूरी पर आपको ओशन दिखाई दे रहा है, ओशन की लहरें हैं, समुद्र की लहरें दिखाई दे रही हैं, आसपास एक भी चौपाटी भी है, इधर कुछ लोग भी घूम रहे हैं, उधर बच्चे थोड़ा सा किक भी मार रहे हैं, उधर बैंड चार छः लड़के लड़कियां एक कोई बैंड बजा रहे हैं और बैंड पर कोई गाना भी सुने अपने ही मन में। जब आप ऐसा कर रहे होंगे, या फिर आप इमेजिन करें कि आप एक गार्डन में हैं, आप एक बाग में हैं और बाग खूबसूरत आपको हवा, रोशनी या शेडो या खुशबू दे रहा है। जब आप ऐसा कर रहे होंगे तो अब आप डीप ट्रांस में जाने की तैयारी में हैं। यहां पर अब आपको एक काम करना है। पांचवी चीज ये होगी, मैं कहां लिखूं पांचवी चीज, चलिए इसे मिटा देता हूं ताकि इसे यहां पर लिखता रहूं। अगर आपको कोई भी चीज नोट करनी है तो आप वीडियो को रिवाइंड कर लीजिएगा, देख लीजिएगा दोबारा। पांचवी चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब आप अपनी जो गोल्स हैं उनको आप अफर्मेशन में बोलना शुरू करें, अफर्मेशन में बोलना शुरू करें मन ही मन। अभी आपकी आंखें भी खुली हुई हैं, आंखें नहीं बंद करनी थी अभी, और आपने अभी अफर्मेशन बोलना है that my body is healing now. एक अब आपका कहाँ माइंड है, उस विजुअलाइजेशन में, उस बीच पर या गार्डन में, ठीक है ना। बॉडी आपकी शांत हो चुकी है। इस समय जो आप बोल रहे हैं वह आपके डीप माइंड को सुनाई दे रहा है, क्योंकि आप पूरी तरह से रिलैक्स्ड हो चुके हैं। यहाँ तक आते आते आपको लगेगा कि आपके हाथ पैर और उनका आभास आपको नहीं है, लेकिन आपको पूरी तरह से जागृत अवस्था रहेगी। या फिर I am attracting good money. अब मैं यहाँ पर पाँच छः बोल देता हूँ, इन्हें आराम से लिख लीजिएगा। अगर मैं जब बोलता हूँ तो मैं ये कहता हूँ my all the glands are releasing the beautiful hormones, my all the glands are releasing beautiful hormones, my all the hormones are positively healing every cell, my body is becoming healthy, energetic, young. I am achieving hundred by I mean hundred twenty by eighty my blood pressure, my sugar is normal, ठीक है ना, my weight is 73 kg, my weight is 73 kg, I am attracting good money. Tomorrow I am I mean realizing my these dreams, उन ड्रीम्स को भी देख लेता हूँ और मैं उनको पहले से ही लिखकर चार पांच सेंटेंस को बार बार बोलता रहता हूँ। अब यहाँ पर जब आप इस सेंटेंस को बोल रहे हैं तो छठा काम करेंगे, अब आप हिप्नोटिक ट्रांस में जाएंगे। यहाँ पर आप डीप ट्रांस में जाएंगे, जो मैं अब आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। छठी चीज होगी कि अब आप अपनी आंखों को एक जगह पर पॉइंट कर देंगे।
यानी कि आप भले ही अंधेरा हो तो आप लेटे हुए आप अपनी रू आई मीन सीलिंग पर देखिएगा। सीलिंग पर देखने का एक तरीका होगा कि आपको हल्का सा आपकी पलक पीछे जाए, ऐसे, ऐसा ना करें सामने देख रहे हो तो अभी आपकी आंखों पे जोर नहीं पड़ेगा, लेकिन जैसे आप पीछे देखने की कोशिश करेंगे एक जगह पर तो आपकी जो आंखें हैं वो धीरे धीरे भारी होनी शुरू हो जाएंगी। आप अपने इस अफर्मेशन को दोहराते रहें, उस बीच पर, उस गार्डन पर याद रखें अपने आप को पूरी तरह से। अब आपने आई को पॉइंट कर दिया है और वो अब आपकी आंखें दुख रही हैं, आपको ऐसा लगेगा कि मैं सो जाऊं, और धीरे से अब आप इस आई पॉइंट को पर पॉइंट करते हुए आई को धीरे से आप आंखें बंद कर दें और इमेजिन, आप धीरे से अपने बोलें, I am going into deep sleep now, I am going into deep sleep now. धीरे धीरे इस आवाज़ को इंटरनल वर्ल्ड में ही बोलते रहें, I am going into deep sleep, deep sleep. और यहाँ पर बस सातवीं चीज़ एक, एक काम और कर लें आप, और वो ये है फ्रेंड्स कि आप, आ, सातवीं चीज़ को आप पूरा करने के लिए इस तरह से करें कि सातवीं चीज़ को ये करें कि अब आप जब तक आप पूरी तरह से जागृत अवस्था में हैं ये कहते हुए, उस समय आप धीरे धीरे इमेजिन भी करना शुरू करें कि आप 20 से लेकर 1 तक उल्टी गिनती गिनते जा रहे हैं, या इमेजिन करें कि आप एक ढलान से हर एक सांस को छोड़ते हुए नीचे उतर रहे हैं। 20 से अगर कहें तो I am going into deep sleep 20, I am going to deep sleep, फिर 19। जैसे जैसे आप 10 तक आएंगे मुश्किल से आप डीप स्लीप में चले जाएंगे। और इस समय आपके सबकॉन्शियस के 80 बिलियन न्यूरॉन पता है क्या कर रहे हैं? वो एक ही चीज़ कर रहे हैं, अफर्मेशन। और आपको खूबसूरत जो भी आप बदलाव चाहते हैं माइंड के अंदर, वो बदलाव आपको अगली सुबह ही महसूस होना शुरू हो जाएगा। आप खूबसूरत अफर्मेशन बढ़ा दीजिएगा। I am growing my hair, my skin is becoming glowing and tight, my gut is healing now, my all the joints are becoming flexible, my way, I mean I am becoming slim, healthy, energetic, young, my future is getting brighter. कितने खूबसूरत बातों को सुनकर सोएं। My tomorrow is going to give me wonderful wonderful rewards. मेरा आने वाला कल का दिन खूबसूरत रिवार्ड मुझे दे रहा होगा। और बस आप उस रिवार्ड को लेने के लिए शुरू, आई मीन तैयार हो जाएं जिसको आप डिज़र्व करते हैं। ध्यान रखिएगा अपना। वीडियो को अगर लाइक नहीं किया कर लीजिएगा। धन्यवाद।